नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं शो टाइम और इस एपिसोड में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं लेगसीज का एपिसोड नंबर सेवन और एट सीजन टू का। तो चलिए शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि मैं आपके लिए अमेजिंग कंटेंट लाता रहूं। और गाइस इस वीडियो पर ठोक ठोक के लाइक कर जाओ, जितने ज्यादा लाइक होंगे उतनी जल्दी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, और INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हो। पहले सीन में हम लेनन को देखते हैं जो बहुत ज्यादा स्ट्रेस आउट था होप की मेमोरीज को लेके, जो अब उसके पास आ चुकी थी और वो डिसाइड नहीं कर पा रहा है किसको चुने और किसको छोड़े, और उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था। और फिर हम देखते हैं राफेल से मिलने के लिए जाता है और हम देखते हैं रूपर्ट उस पर नजर रखने लग रहा है जो रियल में क्लार्क है, और वहां पर वो ज़ोंबी वाली आग भी पूरे स्कूल के अंदर नजर रखने लग रही है। और वहीं पर हम देख पाते हैं इस मोमेंट पे होप को, जो बहुत ज्यादा स्ट्रेस आउट थी और मिस्टिक फॉल्स के पार्क में बैठी हुई है उसी मैलोवर के सामने कि अगला मॉन्स्टर ना आ जाए। और तभी हम देखते हैं ये सब स्ट्रेस होते हुए लैंडन का होलोग्राम से बात कर रही थी और उसके साथ टाइम बिता रही थी कि जैसे कि वो रियल हो। बट तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पर आ जाती हैं लिजी जोजी को लेकर, जो बहुत ज्यादा स्ट्रेस आउट दिखाई देने लग रही थी और वहां पर ये मेलेवोर ड्यूटी कर रहे हैं उस पर नजर रखने की। और हम देखते हैं उस मोमेंट पे लिजी दोनों के साथ बैठती है, उन दोनों को बात करने के लिए कहती है, जहां पर जोजी का मूड बहुत ज्यादा ऑफ था और वहीं पर होप भी बहुत ज्यादा शाई फील कर रही है। बट लिजी बोलती है सब कुछ सही हो जाएगा, गर्ल पावर, हम सब कुछ कर सकते हैं, और मेरे को देखो मैं स्ट्रेस आउट नहीं हूँ पहली बार, मेरे दो दुश्मन बन चुके हैं जो है एमजी और वो सेबेस्टियन, बट थिंग is अभी भी मैं खुश हूँ, बोल्ड हूँ और हैप्पी हूँ, तुम्हें भी इस तरह हैप्पी हो जाना चाहिए। बट तभी हम देखते हैं जोजी उसे बोलती है कि शायद एमजी को माफ कर देना चाहिए उसे, क्योंकि एमजी उसके अच्छे के लिए कह रहा था। बट लिजी इसके लिए बिल्कुल एग्री नहीं करती है और वो वहां पर वो क्रिस्टल दे देती है जोजी को, जिससे कि वो भी लेनन के होलोग्राम से बात कर सके। और वही हम देखते हैं उस मोमेंट पे अगला मॉन्स्टर आ चुका था और वो एक स्पिंक्स था, जिस तरह इजिप्शियन पिरामिड्स पे वैसा स्पिंग वाला मॉन्स्टर था ये, जिसको मेलेवोर ने पहले एब्जॉर्ब कर लिया था। और हम देखते हैं जब ये वापस आ चुका है ये बहुत ज्यादा पहेलियां पूछता है, हर क्वेश्चन के लिए एक क्वेश्चन पूछता है, अगर आंसर दोगे तभी ये आंसर खुद का भी आंसर देगा। और हम देखते हैं जैसे वो वहां पर आ जाता है उसी मोमेंट पे वो उसको पकड़ लेते हैं और सेल्वाटोर स्कूल के बेसमेंट वाले जेल में बंद कर देते हैं। और वहीं हम देखते हैं होप जाके मिलती है इस मोमेंट पे Alaric से, उसे उस मॉन्स्टर के बारे में बताती है और बोलती है शायद वो ज़ॉम्बी रोड किल में मारा गया होगा, इस वजह से नया मॉन्स्टर आया, या फिर ऐसा भी हो सकता है दो से ज्यादा मॉन्स्टर भेज रहा हो मेलोवोर, कुछ भी हो सकता है, इसलिए इसको खत्म करने के लिए उसे न्यू ऑरलियंस जाना पड़ेगा, अपनी आंट फ्रेया और उनके साथ विचेस के साथ मिलकर उसे कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। बट हम देखते हैं Alaric का क्वेश्चन था कि वो वापस आएगी क्या नहीं, और हम देखते हैं इस मोमेंट पे कोई आंसर नहीं देती है होप और वहां से जाने लगती है। और पता चलता है कि ये सारे प्रॉब्लम जो लव ट्रायंगल चल रहा है इससे बचने के लिए वो यहाँ से छोड़कर न्यू ऑरलियंस जाने की प्लानिंग कर रही है। अब वही हम अगले सीन में जोजी को देखते हैं जो लेनन के होलोग्राम से बात करने लग रही थी और स्ट्रेस्ड आउट थी। और हम देखते हैं उस मोमेंट पे।
लिजी को इतना गुस्सा आ रहा था कि हर कोई लैंडेंट को चाहता है, होप चाहती है, वो चाहती है, और यहाँ तक कि मेलवोर भी चाहता है, तो क्या करे। और हम देखते हैं होलोग्राम बोलते हैं तुम मुझसे क्या पूछ रही हो, मैं तो वो हूँ जो तुम्हारे माइंड के अंदर है, मैं कौन सा रियल लैंडेंट हूँ। बट थिंग इज अगर मेलेवोर मुझे चाहता है तो तुम एक तरीके से दे सकती हो ना। और तभी हम देखते हैं जोजी सोचने लगती है और उसके पास एक आइडिया आता है और हम देखते हैं इस मोमेंट पे वो रियल लैंडेंट को लेती है लाइब्रेरी से और सीधा पहुंच जाती है रूपर्ट के पास में, जहां पर वो पूरा प्लान डिस्कस करती है और लैंडेंट भी इस बात के लिए एग्री करता है, बट बोलता है शायद होप एग्री नहीं करेगी। और रूपर्ट एक ट्राइडेंट दिखाता है उस पर बोलता है हो तो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, बट होप का क्या। तो ये कहने के बाद लैंडेंट बोलता है देखेंगे क्या कहेगी वो, बट अभी करना जरूरी है। और हम देखते हैं प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं होप जाने वाली थी न्यू ऑरलियंस में, उसको रास्तों में रोकता है लैंडेंट और उसको बहुत रोमांटिकली बात करने लगता है और बोलता है आई लव you hope ये सब। और हम देखते हैं होप को क्रेजी लगता है थोड़ा और बोलती है I love you Landon too, but तुम यहाँ क्या कर रहे हो। बट तभी हम देखते हैं पीछे से रियल लैंडेंट आ जाता है और बोलता है ये यहाँ भाग के आ गया होप के पास में। और हम देखते हैं होप दो दो लैंडेंट को देख के समझ नहीं पाती यहाँ पर क्या हो रहा है। और तभी हमें पता चलता है जोजी का पूरा प्लान, उसका प्लान था नकली वाले लैंडेंट को होप का ब्लड देने के बाद उसको फेंक दे मेलोवोर के अंदर, जिससे मेलोवोर डिस्ट्रॉय हो जाए। बट होप का सबसे बड़ा डाउट ये था कि उसका ब्लड पूरी तरह से एक्टिव नहीं हुआ है, ना उसकी वैम्पायर साइड ना वुल्फ साइड, वो होगा कैसे। बट हम देखते हैं उसका प्लान था डार्क मैजिक करते हुए, और इस टाइम पे रूपर्ट जो उसका टीचर था वो उनकी हेल्प कर रहा था ये सब करने में, और जो लैंडेंट है नकली वाला वो कल रात तक ही जिंदा रहने वाला है, तो ये आराम से हो जाएगा और सब कुछ सेफ होगा और लैंडेंट के पीछे कोई भी मॉन्स्टर नहीं होंगे। और ये सारी पूरी प्रोसेस के बाद हम देखते हैं जो लैंडेंट का अल्टरनेटिव जो नकली लैंडेंट है वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड है, वो हर बात पे बोलता है होप को बहुत ज्यादा प्यार करता है और वो उसके बगैर रह नहीं सकता है, और होप को बहुत ज्यादा एम्बेरसमेंट फील होती है और उसे बेहोश कर देती है जिससे कहीं जाए ना और ये सब पब्लिकली ना बोले। अब फिर हम देख पाते हैं कि राफेल को ड्यूटी मिली थी ध्यान रखने के लिए उस स्फिंक्स पे, और हम देखते हैं राफेल उससे बात करने लगता है और स्फिंक्स को पता चलता है कि उसकी याददाश्त लगभग सब लोगों के दिमाग से मिट चुकी है और वो किसी को भी याद नहीं है। और ये सब सोचते हुए बहुत ज्यादा दुखी हो रहा था और वहीं पर राफेल पूछने लगता है कि अगर तुम मुझे हेल्प करोगे तो शायद मैं तुम्हें हेल्प कर पाऊं, तुम बताओ हम लैंडेंट को कैसे बचा सकते हैं, वो मेरा भाई है। और तभी हम देखते हैं स्फिंक्स मैजिक करने लगता है, पता करने का ट्राई करता है फ्यूचर देखने का, और बोलता है कि अगर तुम्हारा भाई यहाँ पर रहेगा लैंडेंट तो वो कभी भी सेफ नहीं रहेगा। और ये सुनकर राफेल को थोड़ा बुरा लगता है। उसी मोमेंट पर हम देखते हैं लैंडेंट को, जो नकली लैंडेंट को होप का ब्लड लगाने लग रहा था, और हम देखते हैं होप उससे क्वेश्चन करने लगती है कि वो इतना चुप क्यों है, उससे बात क्यों नहीं करता है। बट तभी हम देखते हैं लैंडेंट तो नहीं बोलता है, बट जो नकली लैंडेंट है वो खुश होकर बोलने लगता है होप मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा था ये सब। और ये देख के होप को समझ आता है ये सारी चीजें लैंडेंट कहना नहीं चाहता है, बट इसके मन में वही बातें हैं। अब हम अगले सीन में Alaric को देखते हैं जो सेल्वाटोर स्कूल पहुंच रहा था, बट उसे रास्ते में विलियम्स रोकता है और उससे बातचीत करने लगता है क्योंकि उसे डाउट है रूपर्ट कुछ तो गड़बड़ कर रहा है जो नया हेडमास्टर है, और उसके ब्लड रिपोर्ट मैंने टेस्ट करे कुछ तो गड़बड़ निकली है। वो हर स्पीशीज का है, हर एथनिसिटी से बिलोंग करता है, वो लड़का भी है और लड़की भी है, ऐसा होना कैसे पॉसिबल है? और ये सब सोचते हुए टेंस होने लग रहा था, बट तभी Alaric बोलता है यही तो मैं कह रहा था, मैं एक डॉक्यूमेंटेशन पे वर्क कर रहा हूँ, क्योंकि जब मैंने लेनेंट को वहां से बचाया था उस मोमेंट पे होप को छोड़ के वहां पर कोई एक और बंदा था जिसके खून को सैंपल मैंने टेस्ट किया, उसकी भी सेम रिपोर्ट आई है, मतलब ये कोई मॉन्स्टर है जो रूपर्ट का फॉर्म लिया हुआ है या फिर रूपर्ट ही मॉन्स्टर हो सकता है। और ये सब सोचते हुए अंदर जाने लगते हैं, बट तब तक हम देखते हैं रूपर्ट अभी जोजी के साथ में था और उसको एक्सपेल करने के लिए कहता है जिससे कि ट्राइडेंट को एक्टिव कर सके और वो किसी की पावर एब्जॉर्ब कर सके। और हम देखते हैं ये सब मैनिपुलेट करते हुए जोजी से वो करवा देता है ब्लैक मैजिक से, और जैसे ही ये सब हो जाता है रूपर्ट अपने असली रूप क्लार्क में आ जाता है और उसकी रिंग काम करना बंद करती है और यहाँ पर जोजी बेहोश हो जाती है और उसको पता चलता है कोई तो बड़ी गड़बड़ हो चुकी है, बट वो बेहोश हो चुकी है तो इसमें कुछ भी नहीं कर सकती है। और फिर हम अगले सीन में देख पाते हैं जो फेक लैंडेंट है वो बात करने लगता है होप से और वो बहुत ज़्यादा रोमांटिक हो जाता है और बोलता है मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ होप, मुझे पता है मेलोवोर में जाने के बाद मैं मर जाऊंगा, बट थिंग is मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ, और वैसे तुम क्यों जा रही हो यहाँ से? और तभी होप बता देती है कि वो जाना तो नहीं चाहती है, बट थिंग is वो लेनेंट को चूज नहीं करने देना चाहती है, वो दोनों के साथ अच्छे से रह रहा था और अब वो बीच में प्रॉब्लम बन रही थी। और हम देखते हैं असली लेनेंट भी ये सारी बातें सुनने लग रहा है और ये बीच में ही सुनने के बाद वहां से चला जाता है अपने नॉर्मल रिचुअल करने के लिए, जैसे वो पहले करता था, पानी में अपने आप को डुबाना और मार देना। बट हम देखते हैं इस टाइम पे वहां पर आ जाता है उसका भाई रफेल, उसे रोकता है सब करने से और उसको अपने साथ जबरदस्ती ले जाने लगता है और बोलता है कि हमको सेफेस्ट प्लेस चाहिए थी ना दोनों भाइयों के लिए, और मुझे लगता है अब ये स्कूल सेफेस्ट नहीं है तो हमको यहाँ से भी निकल जाना चाहिए, दोनों के लिए सेफ होगा। और हम देखते हैं लेनेंट की करना तो नहीं चाहता है बट अपने भाई की बात मानता है और वहां से निकलने के लिए तैयार होता है। और हम अगले सीन में देख पाते हैं लैंडेंट किर्बी के अंदर वो ब्लड डाल दिया था और उसको लेके आ जाती है सीधा लिजी स्पिंक्स के पास में। बट हम देखते हैं स्पिंक्स उसको लेने से एक्सेप्ट करने से मना कर देता है और वो इग्नोर करता है इन सब चीजों को। और ये देख के उस डाउट में होते हैं कि अगर इस बार लैंडेंट किर्बी नहीं चाहिए उसे तो किस गड़बड़ के लिए मॉन्स्टर भेजा है। और हम देखते हैं सब लोग इस डाउट में ही थे। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं वहां पर पहुंच चुका था Alaric, अपनी बेटी जोजी को उठाता है और वहां पर जोजी बोलती है कि उसने कोई बड़ी गड़बड़ कर दी है, शायद ये सही ना हो सके। और ये देखते हुए टेंस होने लगता है Alaric. बट हम देखते हैं उस मोमेंट पे दोनों होप के पास जाते हैं और होप से Alaric साफ कर देता है कि कोई गड़बड़ हो चुकी है। पहली बात, क्लार्क यहाँ पर है, वो कोई गड़बड़ करने वाला है और उसने अब तक ले रखा था रूप रूपर्ट का, तो वो बड़ी गड़बड़ कर सकता है यहाँ पर। और दूसरी बात, वो मॉन्स्टर स्पिंक्स लेने से मना कर रहे हैं लेनेंट किर्बी को, हालत खराब है बट थिंग is तुम रेस्ट करो यहाँ पर, तुमने बहुत सारा खून दे दिया इस वजह से तुम्हें हील करने के लिए टाइम चाहिए। और ये कहने के बाद चला जाता है। बट हम देखते हैं जैसे हो जाता है वहां पर क्लार्क गायब होके खड़ा था और सामने आ जाता है। और हम देखते हैं होप ये देख के डरती है और मैजिक करके उसको दूर फेंकना ही चाहती है, बट उससे पहले उसको हथकड़ियां पहना देता है जिससे वो मैजिक नहीं कर पाती है। और हम देखते हैं होप को अपने वश में कर लेता है और होप को मारने का ट्राई करता है और बोलता है मैं तुम्हारे अंदर ये ट्राइडेंट मारने के बाद तुम जितना पावरफुल हो जाऊंगा और तुम्हारी पावर को एब्जॉर्ब करके तुम्हारी बॉडी के ऊपर कब्जा कर लूंगा। और ये सब सुनने के बाद होप उससे लड़ना चाहती है बट वो इस मोमेंट पे बहुत ज्यादा वीक है और अपना मैजिक नहीं कर पा रही है, तो यहाँ वहां मारने के बाद सीधा भागने लगती है उस रूम से। और हम देखते हैं क्लार्क उसका पीछा करने लग रहा है और वो अपने पूरे इविल फॉर्म में है। फिर हम देखते हैं होप से क्लार्क लड़ने ही लग रहा था बट वहां पर फेक लैंडेंट आ चुका था और हम देखते हैं वो लड़ने लगता है उससे और लड़ते लड़ते वो बोलता है तुझे इमोर्टल ही होना है ना तो तू मुझसे इमोर्टैलिटी ले ले, होप को छोड़ दे। और हम देखते हैं क्लार्क बोलते हैं हाँ तूने सही तो कहा, मुझे तो इमोर्टैलिटी चाहिए तो तुमसे लूं या उससे लूं। और तभी मार देता है अपने भाई को ही। और वहां पर होप आने का ट्राई करती है तो बोलता है होप ये हमारा फैमिली बिजनेस है, बीच में आने की जरूरत नहीं है। बट तभी हम देखते हैं जैसे वो ट्राइडेंट लग जाता है उसे, वो सच बता देता है कि वो कल रात को ही मरने वाला है और वो रियल लैंडेंट है ही नहीं बल्कि उसका डुप्लीकेट बनाया हुआ है। और ये देखने के बाद अब क्लार्क को गुस्सा आने लगता है बट अब तक लेट हो चुका था। और वहां पर हम देखते हैं क्लार्क मर के लैंडेंट की बॉडी के अंदर था और वो अगले ही दिन मरने वाला है। और ये सोचते हुए उसे गुस्सा आने लगता है कि इसको पूरा ट्रिक किया गया है और अब वो इमॉर्टल नहीं है। और हम देखते हैं वो बोलता है चलो असली लैंडेंट तो शायद अपनी असली गर्लफ्रेंड के साथ होगा। और हम देखते हैं होप को ट्रिगर करने का ट्राई करता है बट इस बार होप गुस्से में थी, उस पर मैजिक का एक बॉल बना के फेंक के मारती है और उसे बेहोश कर देती है। और फिर हमें आगे पता चलता है इस मोमेंट पे लैंडेंट तो टाउन में है ही नहीं बल्कि वो अपने भाई राफेल के साथ यहाँ से निकल चुका है एक जर्नी के लिए, एक अननोन जर्नी के लिए, जिससे कि वो इन मॉन्स्टर्स से अपने भाई को बचा सके और इस पूरे ड्रामा से दूर रखें। और फिर हम अगले सीन में देख पाते हैं होप सीधा अब जाती है जोजी के पास में सब कुछ सॉल्व करने के लिए और बोलती है लैंडेंट तो यहाँ से जा चुका है बट थिंग is हम दोस्त बन सकते हैं, हम पुरानी बातों को भूल सकते हैं और मैं वापस आना चाहती हूँ स्कूल में क्योंकि मुझे लगता है कि हमको आगे बढ़ना चाहिए अब लैंडेंट से, हमको उसके ऊपर इतनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करनी चाहिए थी। और तभी हम देखते हैं जोजी भी इस बात को समझती है और तभी उसी मोमेंट पर हम देखते हैं कि लैंडेंट की डायरी अपने आप लिखने लगती है, मतलब लैंडेंट के पास जो पेन है जो भी लिखता है वो इनके पास भी आ जाता है। तो हम देखते हैं वो लिख रहा था कि उसको लगता है कि मॉन्स्टर उसका पीछा कर रहे हैं और वो खुद भी एक मॉन्स्टर ही है, तो इन सबसे दूर चला जाए और अपनी लाइफ को फिर से स्टार्ट करे तो ज्यादा बेटर है। और हम देखते हैं इस मोमेंट पे लैंडेंट अपने भाई के साथ बस में वहां से जाने लग रहा था। और हम देखते हैं दोनों बिल्कुल प्रॉमिस करते हैं कि फिर से वो नहीं झगड़ेंगे। और वहां पर लिजी भी आ जाती है जो सेबेस्टियन के बारे में बात कर रही थी। और फिर हम अगले सीन में देख पाते हैं यहाँ पर विलियम्स रिग्रेट करता है कि उसको वोट आउट नहीं करना चाहिए था अलारिक को, अलारिक से बेस्ट कोई हेडमास्टर नहीं है स्कूल के अंदर, और क्या वो वापस आएगा। और हम देखते हैं अलारिक बोलता है हाँ मैं सबको सेव करने के लिए और बचाने के लिए फिर से आने के लिए तैयार हूँ, बट थिंग is हमें मैलोवोर का तो कुछ करना पड़ेगा और हमें स्पिंक्स से जाके पूछना पड़ेगा कि उसका आगे का प्लान क्या है। पहली बात तो स्पिंक्स शायद मैलेवोर को सर्व नहीं करता है, तो शायद वो किसी बड़ी ताकत को सर्व करता है और वो हमें पता करना पड़ेगा। पर हम देखते हैं स्पिंक्स बोलता है हाँ वो किसी बड़ी भयानक चीज को फॉलो करता है जिसका वो नाम नहीं बता सकता और बहुत ही भयानक चीजें आगे फ्यूचर में आने वाली हैं और जिसका उन्हें कोई अंदाजा भी नहीं होगा। और तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे भविष्यवाणी करता है स्फिंक्स, दो कैदियों में से एक कैदी राजा बन जाएगा, दूसरा बिना ताकत के बाहर आ जाएगा और बाप की गलतियों की सजा बेटी को भुगतनी पड़ेगी और ये सब फ्यूचर में होने वाला है और बहुत ही डार्क है तुम्हारा फ्यूचर। और ये कहने के बाद अपनी गर्दन काटता है और मिट्टी में मिल जाता है। और हम देखते हैं ये देख के Alaric टेंस होने लगता है कि इस पहेली का मतलब क्या है और कैसे बचाया जा सकता है इसे। और अब हम देखते हैं ये सब टेंशन होने ही लग रही थी और वहां बाहर वो ज़ॉम्बी अभी भी खुला घूमने लग रहा है और वो क्लार्क की बॉडी को घसीटते हुए लेके जाता है उस सेमेट्री के अंदर और सौंप देता है वो बॉडी को एक बंदे के पास जो लाल कपड़ों में है और उसकी आइडेंटिटी अब तक रिवील नहीं हुई है। तो गाइस ये लाल कपड़े वाला बंदा कौन है जो इन सबको ऑर्डर कर रहा है और शायद स्फिंक्स का नया मालिक ये तो नहीं है, वो सब पता करेंगे अगले एपिसोड में। और शुरू करते हैं अगले एपिसोड को। और गाइस प्लीज शेयर करो दोस्तों के साथ, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और अब शुरू करते हैं पार्ट नंबर 8। और अब हम देखते हैं इस एपिसोड में होप को, जिसने पकड़ लिया है फेक लैंडन, जो रियल में तो क्लार्क है, उसको पकड़ लिया है, उसको जेल में डाल दिया है और उसको रूप दे दिया क्लार्क का ही, क्योंकि वो लैंडन को क्लार्क की बॉडी में नहीं देखना चाहती थी, क्योंकि वो लैंडन से प्यार करती है और क्लार्क को साफ कर देती है कि जो फेक लैंडन की बॉडी है आज रात को खत्म हो जाएगी और जैसे ही वो खत्म होगी उसे मैलोवोर पिट के अंदर डाल देंगे। और हम देखते हैं ये उसके लिए परफेक्ट सजा चूज करी थी होप ने। और वहीं पर हम देखते हैं Alaric कभी सेल्वाडोर स्कूल में आता है और वहां पर बर्फ गिरने लग रही थी और ये देख के एकदम टेंशन लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो दिसंबर का महीना भी नहीं है। और तभी हम देखते हैं सब लोग स्नो में खेलने लग रहे थे और ये देख के Alaric बहुत ज्यादा टेंस होता है और सोचता है कि कोई नया मॉन्स्टर है और तभी वहां से जाने लगता है। और हम देखते हैं हर कोई भूल चुका था कि यहाँ पर कोई मॉन्स्टर भी है और जैसे कि सब लोग कंपेल हो चुके हैं क्रिसमस के माहौल में, सब लोग खुश हैं, सारी प्रॉब्लम्स को भूल चुके हैं और एंजॉय करने लग रहे हैं। और वही हम देखते हैं विलियम्स के पास जाता है Alaric, बट हम देखते हैं Alaric भी कुछ देर में वहां पर कंपेल सा हो जाता है, जिससे उसे खुद नहीं पता वहां पर क्या हो रहा है और एंजॉय करने लगता है इस क्रिसमस को। और ये दिसंबर का महीना भी नहीं था, मतलब नेक्स्ट मॉन्स्टर क्रिसमस से जुड़ा हुआ है। और फिर हम अगले सीन में होप को देख पाते हैं जिसपे कोई भी असर नहीं हो रहा था इस पूरे क्रिसमस का, और उसको रियलिटी पता चल रही थी यहाँ तो कुछ तो गड़बड़ है, और वो सीधा जाती है लिजी के पास में, जिस पे भी असर नहीं हुआ था, मतलब कुछ लोग हैं जिन पे असर नहीं हो पा रहा है, और लिजी को भेजना चाहती है यहाँ से दूर, जिससे कि वो लैंडन का पीछा कर सके और पता कर सके कि वो सेफ है कि नहीं है, इसलिए उसको वहां से भेजने का ट्राई करती है। बट वहां पर Josie आ जाती है जिसपे पूरा असर था उस क्रिसमस पूरी वाइब का। और हम देखते हैं इसको छोड़ते हुए वहां से जाने लगती है लिजी, और यहाँ पर होप को सब कुछ संभालना पड़ेगा और पता करना पड़ेगा ये कौन सा मॉन्स्टर है जो ये सारी चीजें करने लग रहा है। और तभी होप को आइडिया आता है कोई और भी हो सकता है जिसपे इसका असर ना हुआ हो, और वो सीधा क्लार्क के पास पहुंच जाती है क्योंकि उसे पता है वो बहुत ज्यादा इविल है और शायद इस हैप्पी वाइब का असर उस पर ना हुआ हो। और वैसा ही हुआ, उस पर कोई असर नहीं हुआ। और वो बताने लगता है कि उसने कभी क्रिसमस सेलिब्रेट किया ही नहीं है, शायद ये कोई दूसरा मॉन्स्टर है जिसमें वो ढूंढने में हेल्प कर सकता है। वैसे भी आज उसका आखिरी दिन है, उसको एंजॉय करने दे होप, उसको यहाँ से रिलीज कर दे, और वो अच्छे से खाना चाहता है और थोड़ी बहुत हेल्प भी कर देगा।
और हम देखते हैं होप ना चाहते हुए भी उसको वहां से रिलीज करती है, बाहर लेके आती है, जहां पर वो बहुत ज्यादा खुश था और क्लार्क खाने लगता है, पूरे इंजॉय करने लगता है उस मोमेंट को। और वही हम देखते हैं अपनी विश लिख के आग में डाल देता है। जिसके बाद हम देखते हैं होप पता करने का ट्राई करती है कि वो करना क्या चाहता है, तो बताता है क्रैम्पस नाम का मॉन्स्टर यहाँ पर आने वाला है जो एंटी सेंटा टाइप कोई है और वो बच्चों और सबको मार डालता है। और हम देखते हैं इसके ऊपर एक और मूवी भी है गाइस क्रैम्पस करके, आप चाहते हो मैं उसको एक्सप्लेन करूं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताओ। तो हम देखते हैं इस कैंपस नाम के मॉन्स्टर के बारे में होप को बता देता है और वो बोलता है कि मेरी विश पूरी करने के लिए वो आएगा, वो सारी एंटी और इविल विशेस को पूरा कर देता है, तो वो मुझे यहाँ पर बचाने आएगा और मैंने एक लूप होल ढूंढ लिया है अपनी जान बचाने का और इससे तुम्हारे लैंडेंट पे भी कोई असर नहीं पड़ेगा और ये क्रैम्पस आने के बाद मेरी हेल्प करेगा, लैंडेंट के पीछे नहीं जाएगा। और हम देखते हैं अभी भी होप को गुस्सा आ रहा था क्योंकि अब वो क्लार्क को बिल्कुल बिलीव नहीं करती है, उसको लगता है कि उसको रिलीज करके उसने सबसे बड़ी गलती कर दी है। और वहीं क्लार्क साफ कर रहा था कि उसकी कोई गलती ही नहीं है, ये सारे तुम्हारे बेवकूफ दोस्त इतने इंजॉय करने लग रहे हैं, इनको क्या पता क्रैम्पस आने वाला है और ये तुम्हारी बात पे यकीन नहीं करेंगे होप, चाहे कुछ हो जाए। और होप बोलती है उनको यकीन करा के रहेगी चाहे कुछ भी करना पड़े। और हम देखते हैं पार्टी के बीच में जाती है, तोड़फोड़ मचाने लगती है और कहती है तुम सब लोग पागल हो गए हो, थोड़ा सोच के देखो अभी क्रिसमस कैसे हो सकता है और ये इतना रियल कैसे लग सकता है, ये रियल हो ही नहीं सकता, इतनी खुशी, कोई तो प्रॉब्लम होगी ना हमारी लाइफ में। और हम देखते हैं अब alaric समझ लगता है हाँ इतना परफेक्ट क्रिसमस कभी हो ही नहीं सकता, सब लोग इतने खुश हैं, सबकी लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम तो होती है, ऐसा कैसे हो सकता है। और तभी हम देखते समझ जाते हैं अगले मॉन्स्टर का काम है, जहां पर होप क्रैम्पस का नाम बताती है और सब लोग तैयारी करने लगते हैं उस मॉन्स्टर से लड़ने की, बच्चों को वहां से दूर ले जाने की, जिससे उनको बचाया जा सके। और वहां पर सब लोग अपने हथियार लेने के लिए रेडी थे। और वहीं हम देखते हैं इस मोमेंट पे क्लार्क वेट ही कर रहा था उस मॉन्स्टर के आने का। और हम देखते हैं जैसे ही क्रैम्पस आता है उसके पास जाके बोलता है मैंने जो विश मांगी थी वो पूरी करोगे क्योंकि मेरे डैड ने तुम्हें भेजा है। और ये कहने को उस क्रैम्पस के पास जाने लगता है और उसने ट्राइडन मांगा था जिससे कि वो किसी और की बॉडी में शिफ्ट हो सके मरने से पहले। बट हम देखते हैं क्रैम्पस उस पर अटैक करने लगता है और ये देख के क्लार्क समझ जाता है कि उसके फादर ने उसको मारने के लिए आदेश दे दिए हैं क्योंकि उसके फादर को उसने बिट्रे किया है और hope mikaelson को अब तक मारा नहीं है जान से। और हम देखते हैं इसके लिए उसको अटैक करने लगता है और होप आने के बाद जान बचाती है क्लार्क की और वहां से क्रैम्पस को पहली बार तो भगा देते हैं। और फिर क्लार्क समझाने का ट्राई करता है, उसे लगा था कि उसकी विश पूरी हो जाएगी और यहाँ से वो भाग जाएगा, बट थिंग is अब वो नहीं भाग सकता है क्योंकि उसका डैड उसको मरवाना चाहता है और मैलावोर का अब नेक्स्ट टारगेट उसका खुद का बेटा क्लार्क है। और हम देखते हैं ये सोचते हुए टेंस होने लगता है और बोलता है मुझे यहाँ से जाना होगा। बट होप बोलती है कि तुम पे यकीन करना नामुमकिन है, तुम पे यकीन किया ही नहीं जा सकता है, पहली बार तुमने धोखा दे दिया है और तुम्हें यहाँ पर बाहर निकालना ही नहीं था मुझे। बट हम देखते हैं होप को वादा करता है कि वो किसी को हार्म नहीं करना चाहता है। अब बस वो अपना रास्ता सीधा मेलावोर की तरफ लेकर जाएगा और वापस पिट के अंदर चला जाएगा। बट हम देखते हैं अभी भी होप उस पर यकीन नहीं कर रही थी, बट तभी वहां पर क्रैम्पस आ जाता है जिससे लड़ने के लिए सब लोग तैयार थे। हम देखते हैं क्रैम्पस को टेक मार के मार देते हैं, बट पता चलता है क्रैम्पस इतनी जल्दी मरने वाला नहीं है और उसने रियल सेंटा को किडनैप करके रखा हुआ था इतने टाइम से, और उसकी जगह पर जाने के बाद लोगों पे दहशत फैलाता था। बट हम देखते हैं सेंटा वापस आ जाता है, उससे लड़ता है और हम देखते हैं वो क्रैम्पस को मार देते हैं मिलके। और जैसे ही क्रैम्पस मर जाता है सब लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और देखते हैं कि क्रिसमस टाइम ना होने के बाद भी बहुत ही पॉजिटिव टाइम है। और यहाँ पर होप क्लार्क को वहां से जाने देती है और हम देखते हैं वो लास्ट टाइम बिलीव करती है और यहाँ से क्लार्क चला जाता है और बोलता है कि वो कभी लौट कर वापस नहीं आएगा और किसी भी तरह का हार्म उन सबको नहीं करेगा। और यहाँ पर क्लार्क भी जा चुका था, क्रैम्पस भी मर चुका है और सब लोग खुश हैं और नॉर्मल वाइब में आने लग रहे हैं। बट हम अगले सीन में देख पाते हैं लैंडेंट को जो भी जाने लग रहा है रफेल के साथ में बस में, और हम देखते हैं रफेल का बर्थडे पता नहीं है बट उनको पता है इस मंथ में होता है। तो तभी लैंडेंट बोलता है कि वो उसे गिफ्ट देना चाहता है चाहे उसको डेट ना पता हो। और तभी एक मैप खोलता है और बोलता है जब तुम वेयरवुल्फ फॉर्म में फंसे हुए थे और कई बार जंगलों में गुम जाते थे, तुम्हें ढूंढने के लिए मैं इस लोकेटर स्पेल का यूज करा करता था जोजी की हेल्प से, और पता चला कि तुमको छोड़ के तुम्हारी फैमिली का कोई और भी जिंदा है और तुम शायद वो तुम्हारे पेरेंट्स हो। और तभी हम देखते हैं रफेल का आइडिया बिल्कुल इस चीज को फॉलो करने का नहीं था, क्योंकि रफेल साफ कर देता तुमने पहले बार एक फादर और सन को मिलाने की कोशिश की थी, याद है एमजी, तुम भी मर गए थे, एमजी भी सैड था, तो हम शायद ऐसा ना करें। और ये कहने को उसे मना लेता है जंगलों में जाने के लिए, बट हम देखते हैं रफेल वहां जाने के बाद मना करता है और बोलता है ऐसे जाने दो। और हम देखते हैं अब रफेल को गुस्सा भी आ रहा था क्योंकि उसकी वेयरवुल्फ साइड बहुत ज्यादा एक्टिव है और बहुत ज्यादा पावरफुल स्ट्रॉन्ग भी है। तभी हम देखते हैं उनको एक बंदा मिलता है जो उनकी तरफ गन पॉइंट आउट करता है और बोलते हैं तुम दोनों मेरे साथ चलो, तुमसे बात करनी है। और ये देख के अब रफेल खुद टेंस हो जाता है कि ये बंदा उनके साथ अब करने क्या वाला है। और अब हम देखते हैं लैंडन समझाने का ट्राई करता है कि वो तो सिर्फ यहाँ से गुजर रहे थे, बट हम देखते हैं वो बंदा बात मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है और उनको अपने घर के अंदर लेके जाता है और एक केज दिखाता है जो वेयरवुल्फ को बांधने की थी। और ये देख के रफेल का क्वेश्चन था तुम भी एक वेयरवुल्फ हो क्या? और ये कहने के बाद बोलता है नहीं, मैं एक से प्यार करता था वो थी, हम दोनों साथ आर्मी में थे, हमने अफगानिस्तान में साथ टाइम बिताया था और वापस अमेरिका आने के बाद एक साथ टाइम बिता ही रहे थे। बट तब मुझे उसका वेयरवुल्फ होने का पता चला, उसके एंगर इश्यूज, पब्लिक प्लेसेस में इशू होना और उसका अकेला रहना ज्यादा पसंद था, और उसके इशू इतने बढ़ चुके थे कि उसको केज की जरूरत पड़ती थी फुल मून के अंदर, और वहां पर फिर वो प्रेग्नेंट हो गई। बट फिर वो मुझे छोड़ के चली गई। मैंने उसको ढूंढने का खूब कोशिश की, उसकी तरफ से मैसेज आया है कि उसे कभी ना ढूंढा जाए और मैंने उसकी तलाश छोड़ दी। बट आज तुम यहाँ पर आए हो तो रफेल तुम्हारी आंखें नहीं मिलती तुम्हारी वहां से, बल्कि बहुत सारी चीजें और मिलती हैं जिसके बारे में हमको बात करनी है। और पता चलता है ये अनजान आदमी इसका फादर है और रफेल ये देख के शौक है, बट उसकी माँ उसको छोड़ के जा चुकी थी, उसके पापा को भी और उस अपने खुद के बच्चे को भी, और उसका रीजन अननोन था। अब वहीं पर हम देख पाते हैं लिजी को जो जाने लग रही थी ढूंढते हुए लैंडन को, और वो लेके जाती है सेबेस्टियन को साथ में, क्योंकि उससे क्वेश्चन करना चाहती थी उसने सब क्यों किया। बट रियल रीजन ये था कि सेबेस्टियन को स्कूल से दूर करना चाहती है क्योंकि अब वो उससे नफरत करने लगी है। उसकी वजह से लोग उसे पागल समझते थे, उसको बेवकूफ समझते थे और इस सब का रिवेंज वो लेती है, उसको रास्ते में रोकती है और उसको छोड़ के चली जाती है अबेंडेंट जगह पे और रोड पे हाई स्पीड चलाते हुए वहां से भाग जाती है। और हम देखते हैं ये देख के उसको बहुत ज्यादा खुशी मिल रही थी जिससे कि वो सेबेस्टियन को दूर रख सके अपनी जिंदगी से। बट हम देखते हैं वो पहुंचना चाहती है लैंडेंट तक और वहीं हम देखते हैं लैंडेंट को, जहां पर राफेल अपने फादर से बात करता है और बताता है कि उसकी पूरी जिंदगी डिप्रेशन और टेंशन में बीतती है क्योंकि उस जैसा कोई था नहीं, वो अकेलापन महसूस करता था, उसको अकेलापन था, डिप्रेशन था, फैमिली ढंग की नहीं थी, बहुत सारे इशू थे उसकी लाइफ में, बट अब सही है। और लैंडेंट थैंक यू तू मुझे यहाँ पर लेकर आया। बट तभी हम देखते हैं लैंडन वहां से जाने का ट्राई करता है और बाहर आने के बाद देखते हैं लिजी उसका वेट कर रही थी और वो गुस्से में थी और बोलती है लैंडन अगर कुछ भी बकवास की अब मैं तुम्हें जला दूंगी जिंदा। और ये कहने के बाद गुस्सा करने लगती है और ये सुन के लैंडन कुछ नहीं बोलता है और वहां पर लैंडन साफ करता है कि वो इन सब ट्रबल से इसलिए भागा था क्योंकि उसे लगता है कि ये सारे मॉन्स्टर उसके पीछे आ रहे हैं और वो किसी को भी हार्म नहीं करना चाहता है। बट साफ कर देती है लिजी कि वो ऐसे भाग नहीं सकता है सिचुएशन से, जोजी और होप के बीच उसको चुनना पड़ेगा, उसको दोनों को मनाना पड़ेगा, ऐसे थोड़ा ना है कोई भी ट्रबल आई तुम भाग गए, ऐसा नहीं होता है। और हम देखते हैं लेनिन को वहां से ले जाने का ट्राई करती है बट तब तक वहां पर पहुंच चुका था सेबेस्टियन, जो आते ही सीधा गर्दन तोड़ता है लैंडेंट की और बोलता है लिजी अब तुम्हें शायद कुछ बात करनी चाहिए मुझे, या फिर मैं कहूँ एलिजाबेथ। और उसको पूरा नाम लेने के बाद उससे बातचीत करने लगता है और हम देखते हैं वहां से वापस जाने लगते हैं मिस्टिक फॉल्स में। और हम देखते हैं रास्ते में उनकी गाड़ी खराब हो जाती है जिसको देख के ठीक करने लगता है सेबेस्टियन। और वहां पर लिजी बहुत ज्यादा गुस्सा थी क्योंकि वो सेबेस्टियन से फिर नहीं मिलना चाहती है, वो अकेले रहना चाहती है और सेबेस्टियन से थोड़ी नफरत भी करने लगी है। बट सेबेस्टियन साफ कर देता है उसमें इसकी कोई गलती नहीं है और वो ऐसा ही था। बट हम देखते हैं लिजी बोलती है तुमने मुझे पागल करार किया, सब लोग मुझे पागल समझते थे, ये सही नहीं है। और ये कहने को उस पर गुस्सा ही कर रही थी। उसी मोमेंट पर हम देखते हैं सेबेस्टियन अपनी शर्ट उतार देता है और ये देख के लिजी इंप्रेस तो थी बट उसको बोलना नहीं चाहती थी। और हम देखते हैं सेबेस्टियन बोलता है मुझे पता है तुम मुझसे इंप्रेस हो, तुम मुझसे अट्रैक्टेड भी हो, वहां पर लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं बट तुम मुझे पसंद करती हो। बट हम देखते हैं इस बात को एग्री बिल्कुल भी नहीं करती है लिजी और वहां से जाने का ट्राई ही कर रही थी बट वो इंटीमेट हो जाते हैं। और गाइस मैं समझ नहीं पाता हूँ, एक मिनट एक दूसरे से नफरत करते हैं, फिर इंटीमेट हो जाते हैं, फिर इनका लव हो जाता है, फिर डिवोर्स हो जाता है, पता नहीं दो मिनट में इनके इमोशंस बदलते हैं और यहाँ पर ये दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। और हम देखते हैं इंटीमेट होने के बाद सेबेस्टियन साफ करता है कि उसको सेल्वाटोर स्कूल से ज्यादा बेटर प्लेस मिली नहीं है आज तक, उसको खुशी, फैमिली, सारा सपोर्ट दिखाई देता है सेल्वाटोर स्कूल में जो उसे अपनी लाइफ में नहीं मिला है। तो इससे बेटर कोई मोमेंट नहीं होगा कि वो वापस चला जाए। अगर लिजी उसे माफ करे वो दूसरी बात है, बट वो वहां पर रुकना चाहता है। और ये कहने के बाद वापस वो सेल्वाटोर स्कूल की तरफ निकल लेते हैं। और वहीं पर हम देखते हैं इस टाइम पे राफेल को जो अपने फादर के साथ अकेला था, जहां पर उसका फादर क्वेश्चन करते हैं तेरा दोस्त यहाँ से चला गया, वो अकेला कैसे सर्वाइव करेगा। और ये कहने के बाद राफेल साफ करता है कि लैंडन मुझसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसने मुझसे ज्यादा हार्डशिप फेस की अपनी लाइफ में और वो सर्वाइव कर जाएगा, उसकी टेंशन नहीं है, बट वो अभी यहाँ से जाना चाहता है, वो मिलते रहेगा अपने फादर से, बट अपनी लाइफ में कुछ आगे बनेगा, कुछ बढ़ेगा, इसलिए उसको यहाँ से जाना होगा। और हम देखते हैं ये देख के उसका फादर इमोशनल हो जाता है, रोने लगता है और उसके गले लग जाता है, क्योंकि वो अपने बेटे को कितने टाइम से ढूंढ रहा था, अपनी वाइफ को कितने टाइम से ढूंढ रहा था और वो उसको ढूंढ नहीं पाया था, और आज वो उससे मिला है तो अभी वो जाने की बात कर रहा है। और ये देख के उसका फादर बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो गया था। और वही हम अगले सीन में देख पाते हैं क्लार्क को, जो फोन करता है सीधा होप को और लास्ट टाइम गुड बाय कहना चाहता है, और वो बताता है कि कैसे उसके दोस्त हमेशा उसके साथ खड़े रहते हैं और होप को सपोर्ट करते हैं, और यहाँ पर वो अकेला है, वो दोनों ही कहीं ना कहीं टूटे हुए हैं। बट थिंग is hope के पास उसके दोस्त है, उसकी फैमिली है जो उसको सपोर्ट करती रहती है, चाहे उसके पेरेंट्स ना हो, बट फिर भी उसके दोस्त उसकी फैमिली बन के हमेशा उसकी सपोर्ट करते हैं। और कहीं ना कहीं हमको पता चलता है क्लार्क होप को बहुत ज्यादा लाइक करता था, मतलब लैंडन का चाहे रियल भाई हो चाहे अडॉप्टेड ब्रदर हो, दोनों के दोनों ज्यादा प्यार करते हैं होप को। बट हम देखते हैं क्लार्क ये बात कह नहीं पाता है और वहां से इमोशनल होके जाने लगता है, और पता चलता है कि वो होप को कुछ ज्यादा ही पसंद करता था और उसकी पर्सनैलिटी से इंप्रेस था, किस तरह वो कितनी पावरफुल है, स्ट्रॉन्ग है, इंडिविजुअली हर चीज का स्टैंड लेती है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं क्लार्क मैरी क्रिसमस कह के फोन काटता है और वहां से चला जाता है, और जिसको देख के होप को भी थोड़ा इमोशनल फील होता है। अब फिर हम देखते हैं सेल्वाटोर स्कूल के अंदर वापस लैंडन को लेके आ चुकी थी लिजी, और वहां पर हम देखते हैं सीधा लैंडन मिलता है होप से, बट बोलता है प्लीज मुझे दो मिनट के लिए माफ करना, मुझे एक बार जोजी से मिलके आना है। और हम देखते हैं जोजी के पास जाता है और बोलता है I am sorry ये सब बिहेव करने के लिए, बट थिंग is मैंने तुम्हारे साथ हर पल जो बिताया था उसको मैं हमेशा याद रखूंगा, हमेशा तुम मेरे लिए बहुत अच्छी दोस्त रहोगी, और हमने जो टाइम बिताया वो बहुत ही अमेजिंग था, बट मैं होप से रियल में बहुत प्यार करता हूँ। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाती है जोजी, बट उसको सपोर्ट करता है कि वो उसका बेस्ट फ्रेंड बन के यहाँ पर रहेगा और उसको हमेशा सपोर्ट करेगा, बट थिंग is वो होप से सबसे ज्यादा प्यार करता है। और हम देखते हैं अब होप के पास जाके सॉरी बोलने लगता है, और होप को उस पर पहले तो बहुत गुस्सा था कि वो कैसे सब सारी सिचुएशन को छोड़ के जा सकता है, वो स्टैंड क्यों नहीं लेता है अपने लिए, क्यों उस सारे सिचुएशन को हैंडल नहीं करता है, हर चीज पे भागना एक सोल्यूशन नहीं होता है। और ये कहने के बाद दोनों करीब आने लगते हैं और किस करते हैं। और वहीं पर हम देखते हैं इस पर सेंटा जाने से पहले बहुत सारे गिफ्ट देके जाता है सबको। यहाँ पर alaric को हेडमास्टर उसने बना दिया था, और वहां पर जाने से पहले केलब को एक अमेजिंग कार गिफ्ट करके जाता है, जिसको देख के बहुत ज्यादा खुश होता है केलब। और वहीं हम देखते हैं लास्ट सीन में जहां पर क्लार्क सीधा जाता है मैलोवोर पिट के आगे और बोलता है मैरी क्रिसमस डैड, आप चाहते थे कि मैं आपके पास आ जाऊं तो मैं आ रहा हूं और हमेशा हमेशा के लिए शायद आपके पास ही रहूंगा। और ये कहने के बाद वहां पर जंप ही करने वाला होता है मैलोवोर पिट में, बट उससे पहले वही लाल कपड़े वाला आदमी आता है और उसकी गर्दन काट देता है और उसकी बॉडी के पार्ट्स को मेलोवोर के अंदर मारने के बाद डाल देता है। और हम देखते हैं वो अपना मास्क उतारता है इतने एपिसोड्स के बाद, और पता चलता है ये नेक्रोमेंसर है जो भी काम करने लग रहा है मेलोवोर के लिए, और ये सारी चीजें करते हुए वो मेलोवोर को जिंदा करना चाहता है। और हम देखते हैं उसने एक आंख भी भेजी हुई है सेल्वाटोर स्कूल के अंदर जो नजर रखती है वहां पर हो क्या रहा है। और ये सब देखेंगे अगले एपिसोड में कि कैसे नेक्रोमेंसर का पता चलता है होप को, वो सब देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara. और गाइस प्लीज लाइक करते हुए जाना वीडियो को, जितने ज्यादा लाइक उतनी जल्दी मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा। तो take care, bye bye, sayonara and tata again.